Hello everyone, I am Atayaz and watching the social Indian. और आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे what if not D U L L B. But before that first of all congratulations to all जो भी लोग यहाँ पर उम्मीद कर रहे हैं कि वो कट ऑफ क्लियर कर जाएंगे और उनको एडमिशन मिल जाएगा जी, बहुत बहुत welcome है आपका फैकल्टी में। And we are glad to announce that हमारे जो हमने इस बार दस लीगल बैच किए थे और पांच यहाँ पर लॉजिकल रीजनिंग और आपके लिए एल आर के एल आर और आपके लिए लीगल एप्टीट्यूड के बैच किए थे, उनमें से यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा संख्या में लोग जो है यहाँ पर एग्जाम को क्रैक करके हमारे पास फैकल्टी में आने वाले हैं। तो उस अपडेट्स के लिए तो आप यहाँ पर हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और देख सकते हैं। जब हम धीरे धीरे उन लोगों से मिलते जाएंगे तो उनकी फोटोज को वहां पर पोस्ट करते जाएंगे। लिंक मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Before starting this video, this video is also sponsored by Unacademy and Unacademy is India's biggest online education platform और उनका एक लीगल करियर मैराथन कल यानी संडे को यहाँ पर शुरू होने वाला है। सुबह साढ़े ग्यारह बजे से रात को नौ बजे तक वो लीगल करियर मैराथन चलेगा और वहां पे बात की जाएगी बेस्ट वे टू CLAT को क्रैक करने की। अब CLAT को क्रैक कैसे करना है वो देखने के लिए, वो जानने के लिए तो आप वहां पर जा सकते हैं जहां पर आपको लेटेस्ट पेपर एनालिसिस और आपके लिए एन एल यू के टॉप एजुकेटर्स वहां पर आपके लिए होंगे, टॉप एडवोकेट्स भी आपको देखने को मिलेंगे। तो जाइएगा, देखिएगा। अब अगर आप वो तो देख लेंगे, लेकिन यहाँ पर अब हम वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप डी you crack नहीं कर पा रहे हैं तो आप क्या करेंगे। So come together and let's crack it this Sunday. Legal marathon साढ़े ग्यारह बजे से शाम को यहाँ पर आपके लिए नौ बजे तक वो चलता रहेगा। आप जब भी जाएं ज्वाइन कर सकते हैं, काफी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। चलिए अब हम बात करते हैं आपके लिए यहाँ पर कि अगर आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस अच्छा नहीं गया, देखिए हर एक चीज लाइफ में एक्सपेक्टेड हो ऐसा तो जरूरी नहीं है, कई चीजें ऐसी भी होती हैं जो अचानक से अनएक्सपेक्टेड हो जाती हैं। हो सकता है आपने बहुत अच्छी तैयारी की हो लेकिन एग्जाम आपका उतना अच्छा नहीं गया हो जितना आप चाहते हैं। तो यहाँ पर सेफ स्कोर, एक्सपेक्टेड स्कोर, उन सब की तो हम बात कर चुके हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों से बात करना चाहूंगा और जब ये बात शुरू करूं तब मैं आपसे ये भी चाहूंगा कि आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि आपका ये एग्जाम जो है आपको क्या लगता है, ये एंट्रेंस आपका क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है। अनसर्टेनिटी बहुत है, लेकिन आपको क्या लगता है कि आपको इस साल एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब अगर आपको एडमिशन मिल जाता है बहुत अच्छी बात है जी, आप हमारे जूनियर बनकर फैकल्टी में आएंगे, हमें इससे ज्यादा खुशी तो और किसी बात से हो नहीं सकती कि इस चैनल को आप देखते थे और आप देखते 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 अपने मुकाम तक पहुंच गए, अपनी मंजिल तक पहुंच चुके हैं। जब हमने ये चैनल शुरू भी किया था यहाँ पर एक साल पहले, तब हमने सोचा नहीं था कि हम यहाँ पर जितना लोगों को हेल्प कर पा रहे हैं, जितने लोगों से मिल पा रहे हैं उतना मिल पाएंगे। और कल जब मैं एक सब्सक्राइबर से मिल रहा था हमारे YouTube फैमिली के ही, तब उन्होंने मुझे पूछा सर मेरे मार्क्स बहुत लो हैं तो मुझे क्या ऑप्शन कंसिडर करने चाहिए। अब देखिए आपके मार्क्स अगर लो हैं तो आपके पास अदर एंट्रेंस भी आपने दिए थे, अगर आपका वो एंट्रेंस कोई क्लियर हो रहा है बहुत अच्छी बात है, उसके लिए भी कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप वहां जा सकते हैं। लेकिन अगर आपका कोई एंट्रेंस भी क्लियर नहीं हो रहा तो क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी बनती है, जैसे मुसद्दी लाल के ऑफिस ऑफिस में यहाँ पर दो पॉसिबिलिटियां बनी जाती थी कि यहाँ पर दो बात हो सकती हैं, या तो आप डीयू में आना चाहते हैं या आप डीयू में नहीं आना चाहते हैं। ये मैं बात कर रहा हूं कि आप शिद्दत कितनी लगाना चाहते हैं उसके ऊपर। अब इस साल आपका रिजल्ट अच्छा नहीं गया, कई लोग ऐसे होते हैं जो ड्रॉप लेते हैं डीयू के लिए और यहाँ पर वो आते हैं दोबारा से तैयारी करते हैं और अगले साल एडमिशन ले लेते हैं। लेकिन उसके लिए मैं आपको एक सिर्फ ये चीज़ कहना चाहूँगा, कई लोग मुझे पूछ रहे थे सर ड्रॉप लेना चाहिए, बैकअप प्लान रखना चाहिए, क्या करना चाहिए सर? तो मैं ये कहूँगा आपके लिए कि अगर आप ड्रॉप लेते हैं तो आपको कंसिडर इस बात को करना पड़ेगा कि आपकी एक साल की प्रैक्टिस जो है लाइफ में कम हो रही है। एक्सपेक्ट अगर हम करें कि अगर आप पचास या पचपन साठ साल तक भी प्रैक्टिस करते हैं, चलिए एडवोकेट जो होते हैं सत्तर अस्सी साल तक भी प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन हर एक ईयर काउंट्स। अगर आप चाहते हैं कि हाँ आप इस एक साल की प्रैक्टिस को अफोर्ड कर सकते हैं, आप इतने अच्छे हैं कि आप अपने सीनियर्स को भी पछाड़ देंगे तीन चार साल में, वेल एंड गुड, आपकी ये सोच है, आप ड्रॉप ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन दूसरी चीज मैं आपको ये कहना चाहूंगा, law school doesn't matter much, knowledge do. आपकी जो नॉलेज है at the end of the day सिर्फ वही मैटर करने वाली है। आपने कहां से पढ़ाई की थी, क्या पढ़ाई की थी, किसी को नहीं पता लगने वाला है। जब आप कोर्ट में जाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, या फिर जज साहब बन जाएंगे, या फिर पब्लिक प्रोसिक्यूटर बन जाएंगे, या फिर किसी पी एस यू के लिए लीगल कंसल्टेंट रहेंगे, तो मुझे नहीं लगता है कि आपको वहां पर यह पूछा जाएगा कि आप किस लॉ स्कूल से आए हैं। कोई जज आपसे ये नहीं पूछता कि आप कौन से लॉ स्कूल से पास आउट हैं। हाँ, अदर देन इन्फॉर्मल कन्वर्सेशन होती है, वो अलग बात है, लेकिन लॉ स्कूल जो है वो मैटर करते हैं नॉलेज में कि नॉलेज कैसे आप गेन करते हो। लेकिन at the end of the day आपकी नॉलेज गेन मैटर करती है कि आपको कितनी नॉलेज है किसी सब्जेक्ट मैटर के ऊपर। उस चीज का ध्यान रखिएगा, नॉलेज के ऊपर फोकस करिएगा, लॉ स्कूल के ऊपर फोकस मत करिएगा। पर इसका मतलब ये भी नहीं है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी आपके लिए आना या ना आना अच्छी बात नहीं है। देखिए एक चीज जो मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पर जब उनतीस सौ तीन हजार एडमिशन होते हैं तो आपके लिए हंड्रेड परसेंट बात आपके लिए जो पहली चीज आती है वो आती है एक्सपोजर, कि आपको इतने लोगों से एक साथ कंपीट करने का मौका मिलता है। दूसरी चीज जो आपको एलुमनाई मिलती है साथ में, कि आप एक दिल्ली यूनिवर्सिटी के एलुमनाई हैं और आपको जब आगे कोर्ट्स में भी जाएंगे तो आपको लोग भी मिलेंगे। अगर आप दिल्ली प्रैक्टिस करते हैं तो आपको मैक्सिमम एडवोकेट जो अच्छे एडवोकेट्स हैं वो आपको लॉ फैकल्टी से मिलते हैं और आपको खुशी भी होती है, उन्हें भी खुशी होती है कि हमारा कोई जूनियर आपके पास आया है। तो ये चीजें जो है वो इफेक्ट डालती हैं। कई लोग मुझे पूछते थे सर इंटर्नशिप में कोई इफेक्ट पड़ता है कि नहीं पड़ता? जी देखिए, इंटर्नशिप अगर आप कहीं अप्लाई करते हैं तो नाम का बिल्कुल फर्क पड़ता है, लेकिन ये जब ये जो सारी चीजें हैं ये सारी मैनेजेबल चीजें हैं। अगर आप सीरियस हो ड्रॉप के लिए, डेडिकेटेड हो कि मेरे को डीयू से ही करना है, तभी आप ड्रॉप लीजिएगा। अदरवाइज मैं आपको कहूंगा कोई भी लॉ स्कूल पकड़ लीजिए, कोई भी आपका कॉलेज पकड़ लीजिए, लेकिन वहां पर आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज जो होगी, आपका टारगेट जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि मुझे नॉलेज गेन करनी है। आपका टारगेट ये होना चाहिए जो बच्चे यहाँ पर आपके लिए एन एल यू में पढ़ रहे हैं, जो बच्चे आपके लिए डी यू में पढ़ रहे हैं, उनको आप कंपीट कर सकें। और जो पीछे आप ट्रॉफीज देख रहे हैं ये आपके लिए वहां पर एन एल यू से कंपीट कर कर ही लाई गई हैं। कई लोग कहते हैं एन एल यू सुपीरियर है, कई लोग कहते हैं डी you superior है, अलग अलग परसेप्शन है, लेकिन जो सुपीरियरिटी होती है वो उनके स्टूडेंट से होती है, ना कि उनके लॉ स्कूल से होती है। कितनी बढ़िया बिल्डिंग है, कितनी बढ़िया प्लेसमेंट है, फर्क नहीं पड़ता है। फर्क इस बात से पड़ता है कि आप कितने बढ़िया हैं, उस चीज के ऊपर फोकस कीजिए। और मैं वो बात कहूंगा, गिरते हैं शह सवारी मैदान जंग में, वो गिरेंगे क्या जो घुटनों के बल चलते हैं। बहुत ही फेमस ये लाइन्स है यहाँ पर आपके लिए। और ये लाइन जब मैं कह रहा हूँ तो वो इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप लोग यहाँ पर ब्रेव हैं कि आपने यहाँ पर अटेम्प्ट भी दिया है और अब उसको कंसिडर भी कर रहे हैं। कई लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने सोचा भी नहीं होगा, तो आप उन लोगों से तो काफी बेटर है। अब अगर आप प्राइवेट कॉलेजेस में जाएंगे तो सर क्या प्राइवेट कॉलेज मुझे ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये भी बात मुझे कई लोग पूछ रहे थे। तो जी मैं कहूँगा कि प्राइवेट लॉ कॉलेज भी अगर आप ज्वाइन करते हैं तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है। आपके लिए दिल्ली एन सी आर में भी या फिर आपके लिए बाहर जहां भी आप रह रहे हैं आपको अपने आसपास लॉ कॉलेज कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। लेकिन हम क्या करते हैं, हम एडमिशन ले लेते हैं, एडमिशन हो गया, भूल जाते हैं चीज़ों को। ये चीज़ मैं उन लोगों के लिए भी कहूँगा जो लोग यहाँ पर लॉ फैकल्टी में भी एडमिशन लेकर आएंगे। एडमिशन लेने से बात खत्म नहीं होती है, बल्कि मैं कहूँगा बात शुरू होती है, जहाँ से आपके लिए मेहनत का सिलसिला धीरे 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 बढ़ता ही जाता है। तो इन चीज़ों को सभी को दिमाग में कंसिडर कीजिए। डिप्रेस होने की, दुखी होने की कोई बात ही नहीं है। हाँ, कई बार ऐसा होता है, मैं तो ये मानता हूँ एवरीथिंग हैपन्स फॉर गुड, और मैं इसको वीडियो में भी कई बार कहता हूँ कि जो होता है अच्छे के लिए होता है और आपके साथ जो भी होगा वो अच्छे के लिए होगा, उसमें कुछ ना कुछ आपके लिए चीजें जो है वो यहाँ पर लिखी दिखेंगी और मिलेंगी भी। चलिए, ज्यादा समय इस वीडियो में मैं खराब नहीं करना चाहता हूँ, अनस्क्रिप्टेड बिल्कुल वीडियो थी। जो मैं कहना चाहता था, कन्वे करना चाहता था आप लोगों को, वो मैंने कन्वे कर दिया है। उम्मीद करता हूँ मेरे शब्द आप तक पहुंचे होंगे और आप समझ पा रहे होंगे कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। डिप्रेस मत होइए, चिंता मत कीजिए और बिल्कुल भी दुखी होने की तो बात ही नहीं है। उम्मीद करते हैं आप में से मैक्सिमम लोग मुझे यहाँ पर फैकल्टी में मिले, और जब भी आप मिले तो एक बार हाथ जरूर मिलाकर जाइएगा। चलिए, कोरोना चल रहा है, नमस्ते जरूर कर कर जाइएगा ताकि मैं भी जान सकूं कि आप हमारे सब्सक्राइबर हैं। See you all, all the best. Bharat माता की जय, जय हिंद।